Hello student, this is Anupam Gambhir and you are watching Anupam English classes. Student, आज के इस video लेक्चर में class 11th English snapshot book से चैप्टर 5 मदर्स डे, जो कि एक प्ले है जिसके राइटर जे बी प्रिस्ली हैं, इसके हम क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं शॉर्ट क्वेश्चन आंसर से। First question is how are Mrs Pearson and Mrs Fitzgerald contrasted. Mrs Pearson और मिसेस फिट्जराल्ड दोनों आपस में किस प्रकार भिन्न हैं? फर्स्ट क्वेश्चन है। इसका answer, Mrs Pearson and Mrs Fitzgerald are sharply contrasted. वे दोनों बहुत ही तरह से दोनों भिन्न हैं, बिल्कुल अलग-अलग हैं। Mrs Pearson is a pleasant but worried looking woman in her forties. Mrs Pearson एक बहुत ही शांत स्वभाव की महिला है जो कि फोर्टीज़ में है, यानी कि फोर्टी से ऊपर है और फिफ्टी से कम है, फोर्टीज़ की एज में है और बहुत ही वरीड दिखती हैं, हमेशा दुखी परेशान रहने वाली महिला है। She speaks in a light flurried sort of tone with a touch और सबर्बन कॉकनी। तो वो सबर्बन कॉकनी का एक जगह का नाम दे रखा है कि वहाँ की रहने वाली, वहाँ से टच करती है, मतलब वहाँ की बिलोंग करती है वहाँ से। और जो मिसेस पियर्सन की बात हो रही है कि वे सबर्बन कॉकनी की बहुत ही धीरे से बोलने वाली और जिनकी टोन में, जिनके स्वर में छटपटाहट होती है, फ्लरिड की मीनिंग है छटपटाहट होती है, तो ऐसी महिला है वो। और मिसेस फिट्जेराल्ड इज ओल्डर, वो उनसे थोड़ी ज़्यादा बूढ़ी हैं, heavier and has a strong and sinister, वो उनसे ज़्यादा थोड़ी बूढ़ी भी हैं, हैवियर भी हैं और वो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी की हैं और उनका व्यक्तित्व जो है वो कठोर है, सिनिस्टर पर्सनैलिटी है उनकी, यानी कि जो उनका व्यक्तित्व है बहुत ही कठोर स्वभाव की है वो। शी स्मोक्स, स्मोकिंग भी करती हैं। She has a deep voice rather Irish tone, और वो जो उनकी वॉइस है वो बहुत ही शार्प है, तेज वॉइस, वॉइस वाली, यानी कि तेज बोलने वाली वो महिला है। तो इस प्रकार से दोनों जो लेडीज़ हैं वो आपस में बहुत ही भिन्न है। Now we come on question number 2। What fortune does Mrs Fitzgerald predict for Mrs Pearson? तो जैसा कि स्टूडेंट हम चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि जो मिसेस पियर्सन है वो अपनी नेबर मिसेस फिट्जेराल्ड से मिलती हैं जो कि भाग्य वक्ता हैं, फ्यूचर के बारे में बताती हैं और वो बहुत ही परेशान रहती हैं क्योंकि उनके फैमिली मेम्बर उनकी कद्र नहीं करते, तो इसीलिए मिसेस फिट्जेराल्ड से वो अपना भाग्य पूछती हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि जो मिसेस फिट्जेराल्ड हैं वो मिसेस पियर्सन का कैसा भाग्य प्रिडिक्ट करती हैं, कैसी भविष्यवाणी करती हैं। तो Mrs Fitzgerald is quite equivocal in her prediction. She says it could be a good fortune और अ बैड वन। तो मिसेस जो फिट्जेराल्ड हैं वो उनका प्रिडिक्शन बताती हैं और कहती हैं कि तुम्हारा भाग्य अच्छा भी हो सकता है और उस बुरा भी हो सकता है। All depends on Mrs Pearson herself now. तो ये सभी पूरी बातें अच्छा और बुरा सारे तुम्हें पे ही डिपेंड है, यानी कि मिसेस पियर्सन पे ही डिपेंड है। She ask her to decide firmly, और वह उनसे कहती हैं कि जो भी मैं बताऊं उसका दृढ़ता से तुम उसका सामना करना, मतलब दृढ़तापूर्वक उसको फॉलो करना। Her fortune depends on it, और जैसा तुम फॉलो करोगी तुम्हारा भाग्य भी वैसा ही होगा। अर्थात अगर तुम चाहोगी कि तुम्हारा भाग्य अच्छा हो तो तुम्हें मेरी बातों को फॉलो करना होगा, यानी कि मैं जो कहूँ उसे तुम्हें मानना होगा। Students, now we come on question number 3। What course of action does Mrs Fitzgerald suggest to Mrs Pearson to tackle the situation? अब उस सिचुएशन को टैकल करने के लिए, यानी कि अपने फैमिली में अपनी पोजीशन बनाने के लिए, तो कैसा, किस बात को सजेस्ट करती हैं, क्या कहती हैं मिसेस फिट्जेराल्ड मिसेस पियर्सन से? आंसर है Mrs Fitzgerald tells Mrs Pearson to decide firmly and stick to her decision. Mrs Fitzgerald Mrs Pearson से कहती हैं कि तुम्हें अपने, अ, घर में फर्मली रहना होगा, दृढ़ रहना होगा और अपने डिसीजन से स्टिक रहना होगा, मतलब कि अपने डिसीजन को चेंज नहीं करना होगा। She must assert her position and become the real mistress of the house. वे उनको बताती हैं, मिसेस फिट्जेराल्ड कहती हैं कि तुम अपने घर की एक मिस्ट्रेस हो, यानी कि तुम मालकिन हो, तो वैसा ही तुम्हें बिहेव करके रहना है घर में। मतलब ये नहीं कि सबकी बातें मानते जाओ, जा-, जो जैसा कह रहा है उसके ऑर्डर लो और उसको फॉलो करती जाओ। तो तुम्हें भी अपने निश्चय पर दृढ़ रहना होगा, अर्थात तुम्हें भी अपनी मनमानी करनी होगी घर में। Her own initiative can help her, तुम्हारी अपनी पहल ही तुम्हारी सहायता करेगी। She must let them wait और look after themselves for once. Way Mrs Fitzgerald कहती हैं कि उनको वेट करने दो। उनको किनको, ये देम किनके लिए आया है, उनके हस्बैंड के लिए और बच्चों के लिए। तो वो मिसेस फिट्जेराल्ड कह रही हैं कि तुम्हारा उनको भी वेट करने का टाइम दो, ये नहीं कि जो उन्होंने ऑर्डर दिया और तुम कहना मान लो उनका और सारा उनको करके दे दो, तो उनको भी वेट करने दो कह रही हैं। और look after themselves for once, और एक बार उनको अपनी केयर खुद से करने दो, अपना काम खुद से करने दो, और इस प्रकार तुम्हारी हेल्प हो जाएगी। तो ऐसा सजेशन उनको करती हैं मिसेस फिट्जेराल्ड मिसेस पियर्सन को। Now question number 4 is, what difficulties does Mrs Pearson face while dealing with the various member of her family?
तो जब अपने फैमिली मेम्बर के साथ वो आ, सारी बातों को फॉलो करती है मिसेस फिट्जेराल्ड की, तो वो किस प्रकार की डिफिकल्टीज का सामना करती है? Mrs Pearson loves her husband and children too much. Mrs Pearson जो है वो अपने हस्बैंड से और बच्चों से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती हैं। She does not find courage enough to discuss the problem with them. वे उनके पास बिल्कुल साहस नहीं होता कि कोई जो उनको प्रॉब्लम फेस करनी पर होती हैं उनका उनके साथ डिस्कस कर सके, अपनी प्रॉब्लम को अपने हस्बैंड या बच्चों को बता सके। मतलब उनके पास बिल्कुल भी करेज नहीं है, इन बातों को बताने का साहस नहीं है। She only keeps dropping hints. वे केवल उनको थोड़ा बहुत हिंट ही देती रहती हैं। She hates any unpleasantness. वे किसी प्रकार की भी मतलब घर में दुख, अनप्लीजेंट मतलब अशांति को बिल्कुल नहीं होने देती, होने देना चाहती अपने घर में कि किसी प्रकार की हमारे घर में कोई भी अशांति हो। She does not know where to start. और वह ये भी नहीं जानती कि वह किस प्रकार और कहाँ से शुरू शुरुआत करे, मतलब किस प्रकार अपनी बात रखे अपने बच्चों या हस्बैंड के आगे। She does not know how to begin discussion with the other members of the family. और वह दूसरे मेंबर्स से किस प्रकार से अपना डिस्कशन स्टार्ट करे। तो ये सारी प्रॉब्लम्स मिसेस पियर्सन को थी जो कि वो अपने फैमिली मेंबर से शेयर नहीं कर पाती थी। सो स्टूडेंट, ये कुछ शॉर्ट आंसर थे। अब स्टार्ट करते हैं long answer. First question of the long answers is, is drama a good medium for conveying a social message, discuss. तो ये जो ड्रामा है, ये जो प्ले है मदर्स डे, ये हमें कोई मैसेज देता है, कोई सोशल मैसेज देता है, सामाजिक मैसेज देता है ये हमें, तो इस पे डिस्कस करना है। Answer is yes, drama is a good medium for conveying a social message. हाँ, ये जो ड्रामा है मदर्स डे, ये कोई सोशल सामाजिक मैसेज देता है हमें। When we blame और try to make understand something to someone, जब हम किसी पे कोई ब्लेम लगाते हैं या किसी को समझने की कोशिश करते हैं, ही और she may get angry और मे इग्नोर इट। तो ऐसा हो सकता है कि अगर हम किसी को समझाने की कोशिश करें, उनको सम या उनको कुछ बताएं, अपना ट्राई करने की ट्राई करें कि तुम्हें ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए, तो हो सकता है तो वह लड़का या लड़की जो भी होगा तो वो हम पे क्रोधित हो जाए, हमसे गुस्सा हो जाए या हमारी बातों को ही इग्नोर कर दे। While drama is made very interesting by number of different characters and dialogue delivery, जबकि ये जो ड्रामा है बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्रामा है जो कि तरह तरह के करेक्टर्स को हमें दिखा रहा है। इसमें बहुत ही तरह के करेक्टर्स हैं और डायलॉग करेक्टर्स और डायलॉग के फॉर्म में हमें दिखा रहा है, हमें बता रहा है ये drama. The audience find it very interesting and stay connected up to end. और जो इसकी ऑडियंस है, ड्रामा की ऑडियंस है, वो भी इसमें बहुत इंटरेस्ट ले रही है और शुरुआत से लेकर लास्ट तक इसमें बनी रहती है, यानी कि इस प्ले को देखने समझने की कोशिश करती है। At last social message comes out through the drama and everyone understand without being offend. और लास्ट में आकर ये ड्रामा हमें मैसेज करता है कि किस प्रकार से हम बिना किसी को नाराज़ किए हुए अपनी बातें उनके तक पहुंचा सकते हैं और अपनी बात फैमिली में रख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब ये एक और लॉन्ग आंसर है जो हमारे ncert का है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि अब ये अगर हम करते हैं इसी में डिस्कस तो बहुत लंबी video हो जाएगी, इसलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video लेक्चर में जो इसी चैप्टर के MCQs की होगी। Thank you so much for watching. I hope this video is very helpful to you. If yes, please like this video, share this video with your friends, with your classmates. Thank you so much for watching. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट video लेक्चर में। बाय।